तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह से आप अपने फ़ोटो की साइज को कम कर सकते हैं। दोस्तों क्या है कि जब भी आप गवर्नमेंट एग्जाम के फॉर्म को फिल करते हैं या अपने स्कूल कॉलेज के एग्जाम को फिल करते हैं अपने खुद के मोबाइल से, तो उसमें जो फोटो या सिग्नेचर अपलोड करने होते हैं उसकी साइज काफ़ी कम मांगा जाता है। जैसे कि दोस्तों 50 के बी, बीस के बी, सौ के बी तक यहाँ पर आपके फ़ोटो या सिग्नेचर की साइज मांगी जाती है। तो किस तरह से आप अपने फ़ोटो की साइज को कम कर सकते हैं, इस वीडियो में दोस्तों आपको हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो दोस्तों इसमें हम आपको कोई भी ऐप का यूज नहीं करके केवल वेबसाइट के द्वारा किस तरह से आप अपने फ़ोटो के या सिग्नेचर के साइज को कम कर सकते हैं ये हम जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले इसी तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरह से अपने फ़ोटो और सिग्नेचर के साइज को कम करना है। तो दोस्तों यहाँ से हम अपने मोबाइल के होम पेज को ओपन कर लिए हैं। होम पेज को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं वो ब्राउज़र यहाँ से ओपन कर लेना होता है। तो हम यहाँ से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होता है इमेज कंप्रेसर। इमेज कंप्रेसर आप जैसे ही सर्च करते हैं तो आपको फर्स्ट में एक वेबसाइट देखने के लिए मिलता है जिसको आपको ओपन कर लेना होता है। दोस्तों इसी वेबसाइट को आपको क्या है कि ओपन कर लेना होता है। जैसे ही आप ओपन कर लेते हैं तो कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको ऑप्शन शो करता है अपलोड फाइल। दोस्तों अपलोड फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको जिस भी फोटो को साइज को कम करना चाहते हैं, सिग्नेचर की साइज को कम करना चाहते हैं, वो यहाँ से अपलोड कर देना होता है। तो यहाँ से हम अपलोड फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से हम अपने फाइल से फोटो को अपलोड कर लेते हैं। दोस्तों इन दो इमेज को आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो इमेज है उसकी क्वालिटी में कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ पर एक की साइज यहाँ पर आपकी देखने के लिए मिल जाती है ग्यारह सौ साठ के बी, यानी कि लगभग डेढ़, यहाँ पर डेढ़ एम बी का आपको देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पर इसकी साइज माने तो केवल अस्सी के बी का यहाँ पर हमने पहले कन्वर्ट किया था। तो कुछ इस तरह से आप भी अपने फाइल के साइज को कन्वर्ट कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम जो डेढ़ एम बी के फोटो हैं उसी को यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही यहाँ से सिलेक्ट करते हैं आप अपने इमेज को तो कुछ इस तरह से यहाँ पर अपलोडिंग होता है और उसके बाद कंप्रेसिंग होता है, जो कि आप स्क्रीन पर यहाँ पर देख सकते हैं।
यहाँ पर दोस्तों फोटो की साइज पचासी परसेंट तक यहाँ पर कंप्रेस किया गया है, जिसकी साइज यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं दो सौ सैंतीस के बी। अगर आपको इस साइज में फ़ोटो चाहिए तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन इस साइज से और कम चाहिए तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है तिरासी। इस तीर को दोस्तों आप यहाँ से यहाँ करके अपने साइज को यहाँ पर बदल सकते हैं। तो यहाँ से हम क्या है कि तिरासी से यहाँ पर केवल हम चालीस कर लेते हैं। चालीस करने के बाद आपको अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करना होता है। जैसे ही आप अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करते हैं, यहाँ से आपकी फ़ोटो की साइज जो है वो एक सौ तीन के बी हो जाती है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आप जो भी यहाँ पर आप जिस भी यहाँ पर साइज में चाहते हैं वो यहाँ से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको फ़ोटो को किस तरह से डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर बटन मिल जाता है डाउनलोड ऑल, इसी पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड फाइल। यहाँ पर डाउनलोड अगेन वाले बटन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसमें क्या है कि जितना साइज शो करता है डाउनलोड करने के बाद उससे भी कम साइज में यहाँ पर फोटो आपका डाउनलोड होता है। तो यहाँ से हम डाउनलोड अगेन वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से यहाँ पर हमारा फाइल डाउनलोड हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर जो फाइल डाउनलोड होता है वो जिप फाइल में रहता है। इसको किस तरह से एक्सपोर्ट करके फोटो को यहाँ पर अपने फाइल में लेना है, चलिए हम यहाँ से अपने फाइल में चलते हैं और आपको बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम अपने फाइल में आ चुके हैं। फाइल में आने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट में देखने के लिए मिल जाता है इमेज कंप्रेसर से एक जिप फाइल। यहाँ पर इसकी साइज जो है वो छियासी के बी हो जाती है, यानी कि आपके फोटो की साइज छियासी के बी होगी। तो यहाँ से क्या करना है कि इसी पर आपको जिप फाइल वाले पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जिप फाइल वाले पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपको एक्सट्रैक्ट वाले बटन पर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे ही आप एक्सट्रैक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपकी फोटो देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ से आपको डन वाले बटन पर क्लिक करके डन कर देना है। डन जैसे ही करते हैं आपका फोटो जो है वो आपके यहाँ पर फाइल में सेव हो जाता है। तो चलिए हम आपको फोटो दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं इस इमेज को जो कि हमने कंप्रेस किया है। इसका दोस्तों आपका समय देखिए जस्ट now अभी अभी हमने किया था। इसकी साइज दोस्तों हो जाती है पचासी के बी, जो कि आप देख सकते हैं। दोस्तों क्या है कि पहले साइज था इसका डेढ़ एम बी, यहाँ से डेढ़ एम बी से आपका पचासी के बी हो जाता है। तो चलिए इस फोटो को हम यहाँ से ओपन करते हैं। फोटो को ओपन करते हैं तो इसमें आपको कोई भी यहाँ पर क्वालिटी चेंजेस नहीं आता है। जिस तरह से आपका एच डी में फोटो रहता है उसी तरह से यहाँ पर भी आपकी क्वालिटी सेम रहती है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से क्या है कि आप अपने फोटो की साइज को या सिग्नेचर को अपने साइज को यहाँ से कंप्रेस करके आप अपने फाइल में अपलोड कर सकते हैं। जब भी आप गवर्नमेंट एग्जाम या किसी भी कॉलेज या अपने गवर्नमेंट एग्जाम के फाइल को यहाँ पर फिल करते हैं तो कुछ इस तरह से आप अपने फोटो सिग्नेचर के साइज को कम करके आप अपलोड कर सकते हैं और अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसी तरह की वीडियो को नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह की एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।